थ्री पॉइंट्स P Q R P है H K Q है X1 Y1 R X2 Y2 लाइ ओना लाइन शोव डाट हमें यह प्रूफ करना है दखो पहले यह तीन पॉइंट है मैंने क्या करा solve कैसे करेंगे हम solve ऐसे करेंगे हम हम बोलेंगे कि जो P Q की slope है और जो Q R की slope है वह सेम होगी क्यों क्योंकि P Q और Q R A की लाइन पर लाइन करते है तो उनकी slope क्या होगी सेम होगी तो मैंने लिखा क्या slope slope of P Q of P Q is equal to slope of Q R ठीक है तो slope of P Q निकालते है हम slope of P Q क्य होगी y2-y1 यानि क्या y1-k upon x2-x1 यानि x-h अचा अब slope of Q R क्या होगी यह जेगी y2-y1 upon x2- x1 ठीक है क्या है slope of P Q is equal to slope of Q R because P Q R is one line P Q R क्या है एक line है तो इनकी slope क्या होगी सेम होगी या फिर लिख दो because P Q and Q R are collinear अब slope of P Q y1-k upon x-h is equal to y2-y1 और x2-x1 इनको cross multiply कर दीजे आप यहां से क्या हो जाएगा यह है x1 ठीक है न यहां से हो जाएगा y1-k into x2-x1 is equal to y2-y1 into x1-h प्रूफ क्या करना देखिए प्रूफ करना हमें यह है k-y1 हमारा क्या है y1-k तो अगर multiplying दोनों sides को both sides by minus 1 ठीक है दोनों sides को अगर हम मैं मैंस 1 से multiply करूँआ तो क्या होगा यह जाएगा k-y1 x2-x1 is equal to यहाँ पर क्या है गा x1-h की जगा देगा h-x1 और y2-y1 देखिए यही प्रूफ करना है हमें यही प्रूफ करना है तो क्या होगा hence proved